हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 2021 की Malayalam language political drama film one का, जिसको डायरेक्ट किया हुआ है संतोष विश्वनाथ ने। फिल्म के लीड रोल में देखने को मिलेंगे Mammootty, Murali Gopy, Joju George, Siddique और Mathew Thomas. फिल्म की कहानी की बात करें तो केरला के चीफ मिनिस्टर यानी कि कडक्कल चंद्रन, उसके इर्द गिर्द पूरी फिल्म की कहानी बनाई गई है, जो एक केरला के आइडियल सीएम है और वो अपनी आइडियोलॉजी से किस तरह से एक बदलाव लाना चाहते हैं, किस तरह से लोगों के हित के लिए कुछ करना चाहते हैं, वो फिल्म की कहानी में डाला हुआ है। और फिल्म की कहानी में केरला में जिस तरह से जो क्राइसिस हुए उसके ऊपर सीएम किस तरह से रिएक्ट करते हैं, उन सभी चीजों को किस तरह से टैकल करते हैं, उसके अराउंड ही पूरी फिल्म की कहानी बनाई गई है। इस फिल्म की कहानी को लिखा हुआ है बॉबी एंड संजय ने, जिन्होंने फिल्म की कहानी को डिसेंट वे में लिखा हुआ है, जिसमें कुछ मास एलिमेंट भी डाले हुए हैं, कुछ पॉलिटिकल रिस्पेक्ट भी बढ़िया तरीके से डाले हुए हैं। इसके अलावा डायरेक्शन की बात करें तो संतोष विश्वनाथ, जिन्होंने डिसेंट वे में फिल्म का डायरेक्शन किया हुआ है। फिल्म की कहानी एंड में आते आते थोड़ी प्रिडिक्टेबल हो जाती है। क्लाइमैक्स तक जब फिल्म की कहानी पहुंचती है उसकी थोड़ी देर पहले यानी कि प्री क्लाइमैक्स के आसपास पूरी फिल्म की कहानी पूरी तरह से प्रिडिक्टेबल हो जाती है। फिर भी फिल्म की कहानी को अच्छी तरह से उन्होंने नरेट किया हुआ है। जिस तरह से फर्स्ट हाफ और सेकंड हाफ को हैंडल किया हुआ है वो आपको फिल्म के प्रति एंगेजिंग रखेगा। इसके अलावा फिल्म में जो मास एलिमेंट ऐड किए हुए वो मास ऑडियंस को जरूर अट्रैक्ट कर लेंगे, जिसकी वजह से ये फिल्म सभी टाइप की ऑडियंस को पकड़ने में कामयाब रहेगी। ये पॉलिटिकल फिल्म है तो खास करके पॉलिटिकल ड्रामा फिल्में देखने वाली ऑडियंस को ये फिल्म जरूर पसंद आने वाली है। इसके अलावा सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो सिनेमेटोग्राफी बढ़िया तरीके से हैंडल की हुई है। म्यूजिक की बात करें तो फिल्म के जो बैकग्राउंड स्कोर है उसको बढ़िया तरीके से क्रिएट किया हुआ है, जो सभी सीन को अच्छी तरह से सपोर्ट कर रहा था और उसी के साथ फिल्म की एडिटिंग को भी डिसेंट वे में हैंडल किया हुआ है। परफॉर्मेंस की बात करें तो Mammootty जो फिल्म में कडक्कल चंद्रन यानी कि चीफ मिनिस्टर का रोल प्ले कर रहे हैं और उन्होंने उस कैरेक्टर को काफी खूबसूरत वे में अपने तरीके से डिलीवर किया हुआ है और उनका वो परफॉर्मेंस फिल्म पे चार चांद लगा रहा था और साथ ही में उनका वो स्क्रीन प्रेजेंस फिल्म के प्रति हमें एंगेजिंग रखता था। Murali Gopy जो जयानंदन का रोल प्ले कर रहे हैं, जो एक ओपोजिशन लीडर के तौर पे दिखाई देंगे और उन्होंने वो कैरेक्टर काफी बढ़िया तरीके से प्रेजेंट किया हुआ है और उसी की वजह से फिल्म में वो ओपोनेंट का किरदार काफी मजबूत नजर आ रहा था, जिसकी वजह से Mammootty का कैरेक्टर और भी बेटर हमारे सामने देखने को मिल रहा था। Murali Gopy को वैसे तो लिमिटेड स्क्रीन टाइम मिला हुआ था, लेकिन जितना भी टाइम मिला उसमें उन्होंने एक मेमोरेबल परफॉर्मेंस हमारे सामने पेश की हुई है। खास करके क्लाइमेक्स की तरफ जब फिल्म क्लाइमेक्स की तरफ बढ़ती है तब वो हमें आसानी से इम्प्रेस कर जाते हैं। इसके अलावा बाकी के सभी सपोर्टिंग आर्टिस्ट अपना काम बखूबी निभाया हुआ है, जिसकी वजह से फिल्म को और बेहतरीन तरीके से सपोर्ट मिल रहा था। इस फिल्म की कहानी सीएम के पर्सनल और प्रोफेशनल दोनों लाइफ के ऊपर पूरी तरह से सेट की हुई है, जिसमें इस जर्नी के दौरान इन सभी सपोर्टिंग आर्टिस्ट ने बढ़िया तरीके से सपोर्ट किया हुआ है। तो मैं 2021 की Malayalam language political drama film one को सेवन आउट ऑफ टेन की रेटिंग देता हूँ। कुल मिला के बात करें तो वन फिल्म एक अच्छी पॉलिटिकल ड्रामा फिल्म है जिसमें काफ़ी बढ़िया बढ़िया मोमेंट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर आप पॉलिटिकल ड्रामा फिल्में पसंद करते हो तो ये फिल्म आपको ज़रूर देखनी चाहिए। अदरवाइज दूसरे टाइप की ऑडियंस भी ये फिल्म वन टाइम वॉच के लिए ज़रूर देख सकती है। तो बस गाइस आज के रिव्यू में इतना ही था। आई होप आपका ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और फिल्म देख लिए या देखने वाले हो तो देखने के बाद हमें comment करो कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवीज़ की हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज़ की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.